नमस्कार, मैं Prahlad Kumar Meena, associate professor, political science, BSR government arts college Alwar. इस ई क्लास में आप सभी का स्वागत। यह वीडियो M.A.FINAL के ऑप्शनल पेपर गांधी राजनीतिक चिंतन के लिए बनाया गया है। इससे पहले के वीडियो में हमने गांधी जी द्वारा बताए गए आर्थिक विषमताओं से मुक्ति के सुझावों की चर्चा की, जिसमें वर्ण व्यवस्था, अस्तेय, अपरिग्रह और ट्रस्टीशिप के सिद्धांत। ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के बारे में हमने पिछले वीडियो में थोड़ा सा आ, समझा कि ट्रस्टीशिप का सिद्धांत क्या है। ट्रस्टीशिप, न्यायिकता, प्रन्यास सिद्धांत एक ही चीज़ है। आज के वीडियो में हम गांधी जी ट्रस्टीशिप व्यवस्था में निम्न तत्व विद्यमान मानते हैं, बताते हैं कि ट्रस्टीशिप के सिद्धांत की पालना हो और उसमें कम से कम हिंसा द्वारा अगर ट्रस्टी अपने स्वयं की पूंजी को सार्वजनिक हित के लिए नहीं देता है तो राज्य द्वारा कम से कम हिंसा द्वारा उसकी संपत्ति को अपने नियंत्रण में लेके और समाज के कल्याण में उसका उपयोग करे। ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के जो मौलिक तत्व हैं उनके बारे में आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, जिसमें <clears throat> गांधी जी इसमें न पूंजीवाद का और न समष्टिवाद या साम्यवाद का समर्थन करते हैं। केवल ट्रस्टीशिप के सिद्धांत से समाज में धनिकों के वर्ग का, धनिक वर्ग के पूंजी का सार्वजनिक कल्याण में प्रयोग करने की बात वो करते हैं। उनसे छीनकर संघर्ष, हिंसा या दो वर्गों की बात को वो नकारते हुए ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के कुछ आधार बताते हैं।
उनके अनुसार जो पहला आधार या तत्व उसमें विद्यमान है, वो यह है कि यह वर्तमान पूंजीवादी व्यवस्था को समतावादी समाज में परिवर्तित करने का साधन है। जो पहला तत्व बताया है कि यह व्यवस्था ट्रस्टीशिप की या न्यायिकता की व्यवस्था पूंजीवादी व्यवस्था को समतावादी समाज में परिवर्तित करने का साधन है। दूसरा जो तत्व उन्होंने बताया, इसमें पूंजीवाद का स्थान नहीं है, परंतु धन के धन के वर्तमान स्वामियों को अपने आप को सुधार लेने का यह उन्हें अवसर प्रदान करता है। यह पूंजीवाद का कतई स्थान नहीं है कि पूंजीपति बनते चले जाएँ, लेकिन धन के वर्तमान स्वामियों को वो अपने आप को सुधार लेने के लिए एक अवसर प्रदान करता है कि वो अपनी आवश्यकताओं से अधिक पूंजी को या धन को सार्वजनिक कल्याण में खर्च करें। तीसरा जो बताया है, <clears throat> यह व्यवस्था हृदय परिवर्तन में विश्वास करती है। इसकी धारणा है कि मानव की धन तथा लोभ की वृत्ति से मुक्ति दिलाई जा सकती है। अगला जो तत्व बताया है, यह संपत्ति के निजी संपत्ति के स्वामित्व के अधिकार को स्वीकार नहीं करता। यह केवल व्यक्ति की उचित आवश्यकताओं को स्वीकार करता है, जिन्हें समाज स्वीकार करता है। पांचवा जो तत्व ट्रस्टीशिप में बताया गया, आवश्यकता पड़ने पर यह संपत्ति को राज्य कानून द्वारा नियंत्रित कर, नियंत्रित करने के पक्ष में है, है। नंबर छः, इसमें संपत्ति को स्वार्थों की सिद्धि के लिए न तो अपने पास रख सकता है और न इसका समाज के हितों के विरुद्ध प्रयोग किया जा सकता है। यानी कि पूंजीपति की संपत्ति जो उसकी ज़रूरत से उसके पास ज़्यादा है, उसकी ज़रूरत के अनुसार उससे ज़्यादा है तो वो उसे अपने पास न तो रख सकता है और न उसका समाज के हितों के विरुद्ध उसका प्रयोग कर सकता है। अगला जो तत्व ट्रस्टीशिप का बताया है, इसमें अब आय की न्यूनतम और अधिकतम सीमाएँ निर्धारित की जाएँगी। इस न्यूनतम और अधिकतम आय में भिन्नताएँ उचित व सामयिक होंगी। समय पर इनमें परिवर्तन होता रहेगा, इसका उद्देश्य इन भिन्नताओं को समाप्त करना होगा। अगला जो तत्व बताया वो ट्रस्टीशिप के सिद्धांत में जो तत्व बताए, उनके बाद हम इससे पहले तीन बिंदुओं की चर्चा कर चुके थे। आर्थिक समस्याओं या विषमताओं से मुक्ति के सुझाव जो गांधी जी ने दिए थे, वर्ण व्यवस्था का समर्थन इस रूप में कि व्यक्ति अपने पूर्वजों के द्वारा किए गए, किए जाने वाले कार्य को ही वो करता रहे, जिससे उसमें कार्य कुशलता आएगी और बेरोजगारी भी नहीं होगी। दूसरा बिंदु उन्होंने बताया था अस्तेय और अपरिग्रह का। वो धन अपनी आवश्यकताओं से ज़्यादा धन को इकट्ठा नहीं करें और अपनी संपत्ति रखने का उसके पास उसका अधिकार रहेगा, लेकिन उसकी वो उसको शोषण उसका नहीं करेगा। इसी संदर्भ में उन्होंने चौथा जो बिंदु बताया, तीसरा बिंदु उन्होंने ट्रस्टीशिप का बताया, जिसके बारे में हमने इससे पहले के वीडियो में भी चर्चा की और उसके वर्तमान जो ट्रस्टीशिप में तत्व हैं उनके बारे में भी चर्चा की। अगला बिंदु जो आर्थिक समस्याओं या असमानताओं या विषमताओं को दूर करने का बताया, वो है आर्थिक समानता। गांधी जी आर्थिक समानता के आदर्श में विश्वास करते थे, परंतु इसका यह अभिप्राय नहीं है कि वह योग्यता के आधार पर भिन्नता नहीं चाहते थे। आर्थिक समानता से गांधी जी का यह भी अर्थ नहीं था कि सभी को सांसारिक वस्तुएँ समान मात्रा में प्राप्त होंगी, परंतु आर्थिक समानता से उनका यह अर्थ है कि प्रत्येक के रहने के लिए उचित घर की आवश्यकता हो, उसके पास खाने के लिए पर्याप्त और संतुलित भोजन हो और शरीर ढकने के लिए पर्याप्त खादी हो। ये गांधी जी की आर्थिक विषमताओं का जो समाधान है या विषमताओं से मुक्ति का समाधान है, उसके संदर्भ में आर्थिक समानता की बात गांधी जी ने कही है। गांधी जी प्रत्येक उस वस्तु को वर्जित नहीं करना चाहते थे जो जीवन की अनिवार्य न्यूनतम आवश्यकताओं से ऊपर है। उनका केवल यह कहना था कि इनका गणना तभी होनी चाहिए जब सबकी अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाए। वे तो उन निर्दयी असमानताओं को दूर करना चाहते थे जो आज विद्यमान हैं। अगला जो पॉइंट बिंदु उन्होंने आर्थिक विषमताओं को दूर करने के रूप में जो सुझाव था वो था रोटी के लिए श्रम।
रोटी के लिए श्रम सिद्धांत गांधी जी के लिए न केवल एक दर्शन था, बल्कि उनकी सारी आर्थिक विचारधारा इस पर आधारित थी। उनके जीवन दर्शन में यही सिद्धांत निहित है। गांधी जी का रोटी के लिए श्रम का सिद्धांत प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, बुद्धिजीवी हो या मजदूर हो, पर लागू होता है। प्रत्येक को अपनी, अपना भंगी स्वयं बनना होगा। यानी कि स्वयं की सफ़ाई, गंदगी जो कि एक तत्कालीन समाज में कुप्रथा थी कि मैला डोलने की एक परंपरा केवल हरिजनों को दी गई थी। उस संदर्भ में भी उनका ये कहना है कि अगर रोटी चाहिए तो श्रम उसके लिए ज़रूरी है और उसमें वो अपना स्वयं का भंगी भी उसको बनना होगा। शरीर की आवश्यकताएँ शरीर द्वारा ही प्राप्त होनी चाहिए, बुद्धि द्वारा नहीं। यह हो सकता है कि बुद्धि की योग्यताएँ शरीर की योग्यताओं से सर्वोच्च हों, परंतु बुद्धि शरीर के लिए उपकल्प नहीं हो सकती, यानी कि उसका विकल्प नहीं हो सकती। इस सिद्धांत द्वारा गांधी जी शारीरिक श्रम सबको सिखाने के पक्ष में थे, परंतु गांधी जी इस सिद्धांत को अनिवार्य नहीं बनाना चाहते थे, क्योंकि अनिवार्य करने से दरिद्रता, बीमारी और असंतोष पैदा होगा। वह इस सिद्धांत को स्वेच्छा से पालन करने पर बल देते थे, क्योंकि क्योंकि स्वेच्छा से किया गया कार्य संतोषजनक एवं मनोरंजन, मनोरंजक होता है। इस सिद्धांत के संदर्भ में मैं गांधी जी ने महत्वपूर्ण उद्देश्य भी बताए हैं। जब सब श्रम करेंगे तो ऊंच नीच का भेद समाप्त हो जाएगा, यानी कि धनिक वर्ग या पूंजीपति व्यक्ति भी श्रम करेगा और एक गरीब व्यक्ति भी श्रम करेगा, मेहनत करेगा, तो ऊंच नीच का, गरीब अमीर का भेद समाप्त हो जाएगा। नंबर दो, शरीर श्रम से शरीर पुष्ट होने से रोगों की मात्रा कम होगी। अगर व्यक्ति द्वारा शारीरिक श्रम किया जाएगा तो उसकी शारीरिक क्षमता भी बढ़ेगी और वो उससे रोगों से मुक्ति भी मिलेगी। तीसरा, निष्क्रियता और आलस्य की समाप्ता समस्या समाप्त हो जाएगी। निष्क्रियता जो बिना फ़िज़िकल वर्क के या शारीरिक श्रम के जो मन में और शरीर में आ जाती है आलस्य रूप में, वो भी शारीरिक श्रम या रोटी के लिए श्रम से दूर हो जाएगी। अगला जो छठा बिंदु उन्होंने आर्थिक विषमताओं को दूर करने का सुझाव दिया, वो था स्वदेशी।
स्वदेशी की परिभाषा गांधी जी ने इस प्रकार दी है। हम में से यह हाँ हमसे यह वह प्रेरणा है जो हमें इस बात के लिए प्रेरित करती है कि हम अपने नज़दीक के वातावरण का प्रयोग करें और दूर के वातावरण को छोड़ दें। जैसे धर्म में हम अपने धर्म का पालन करें, राजनीति में हम भारतीय राजनीतिक संस्थाओं का प्रयोग करें, आर्थिक क्षेत्र में हम अपने पड़ोसी द्वारा बनाई गई वस्तुओं का प्रयोग करें और भारतीय उद्योगों को कुशल एवं पूर्ण बनाने, बनाए जिनमें हमें कमजोरियाँ नज़र आती हैं। स्वदेशी की इस परिभाषा से ही यह नहीं समझ लेना चाहिए कि गांधी जी सभी विदेशी वस्तुओं को वर्जित करना चाहते थे। अभी स्वदेशी की परिभाषा किसी रूप में संकीर्ण नहीं थी। उनकी स्वदेशी की परिभाषा किसी भी रूप में संकीर्ण नहीं थी। गांधी जी भारत को विश्व से अलग नहीं करना चाहते थे, वह तो केवल स्वावलंबन पर बल देते थे। वह विदेशी पूंजी और तकनीकी ज्ञान से भी समझौता कर सकते थे यदि उन्हें भारतीय नियंत्रण में रखा जाए। <clears throat> यानी कि आर्थिक विषमताओं को दूर करने का जो उन्होंने बिंदु बताया वो है स्वदेशी। स्वदेशी से स्वदेशी से अभिप्राय यह है कि वो आर्थिक संसाधनों का, राजनीति का, धर्म का, अपने भारतीयता के हिसाब से यार भारतीय धर्म, भारतीय राजनीति, भारतीय आर्थिक व्यवस्थाओं, भारतीय उद्योगों और का प्रयोग करें और अगर उनमें कोई कमी है तो उनको दूर करके उनको कुशलता प्राप्त प्रदान करें। इसी संदर्भ में आर्थिक विषमताओं का जो सुझाव उन्होंने दिया वो है खादी का अर्थशास्त्र। क्योंकि गांधी जी स्वयं चरखा काटते थे और स्वयं द्वारा निर्मित खादी का वो उपयोग करते थे। ज़रूरत से ज़्यादा आश्रम में खादी उत्पन्न होने होती थी, उत्पादन खादी तैयार होती थी, उसको वो गरीबों में और अपने भारतीयों में उसका वितरण करते थे। भारत के आर्थिक पुनर्निर्माण की गांधीवादी योजना में खान, खादी के अर्थशास्त्र का मुख्य स्थान है। गांधी जी का विश्वास था कि आर्थिक संकट की समस्याओं को हल करने के लिए खादी अर्थात चरखा बहुत ही प्राकृतिक, सरल, सस्ता और व्यवहारिक तरीका है।
गांधी जी का पूर्ण विश्वास था कि पूंजी और सत्ता के विकेंद्रीकरण से उत्पन्न होने वाली समस्याओं का तथा उत्पादन और वितरण की समस्याएँ खादी के पुनर्, पुनरुद्धार से हल की जा सकती हैं। खादी के अर्थशास्त्र में भी गांधी जी एक जीवन दर्शन की झलक देखते हैं, जहाँ खादी एक और जीवन की आवश्यकताओं को देश में ही पूरा करने की प्रेरणा देती है, वहाँ दूसरी ओर गाँव को स्वावलंबी बनाने का तरीका भी है, ताकि कुछ गिने चुने शहर ग्रामों का या गाँवों का शोषण न कर सकें। स्वावलंबी बनने का यह है कि गांव-गांव में खादी का कुटीर उद्योग तैयार होगा, खादी तैयार होगी। बड़े मील या कारखानों में उसका उत्पादन नहीं होने से गाँव का शोषण नहीं होगा या गाँव में बेरोजगारी नहीं बढ़ेगी। ये उनका खादी का अर्थशास्त्र में उन्होंने इस बात को कहा है। यद्यपि खादी का अर्थशास्त्र अमीर बनने के अर्थशास्त्र की मांगों को संतुष्ट नहीं करता, परंतु यह आलस्य और बेकारी की समस्या का तत्काल और स्थायी हल है। यह कृषि का भी पूरक है, क्योंकि यह अन्य कुटीर उद्योगों का विकास करता है। इस प्रकार ये गांधी जी के आर्थिक विचारों का पार्ट फोर में जि, जिसमें हमने गांधी जी द्वारा बताए गए आर्थिक असमानता या आर्थिक विषमताओं को दूर करने की जो सुझाव गांधी जी द्वारा दिए गए हैं, उनका उनके संदर्भ में हमने इन चार वीडियोज़ के माध्यम से हमने उनको समझा है। अगले वीडियो में हम गांधी जी के आर्थिक विचारों के मूल्यांकन के संदर्भ में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें। एक बार पुनः आपका धन्यवाद।